नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय कुमार झा और Commodity Superfast में आपका स्वागत है। और आपको बताते हैं कि इस वक्त आप मार्केट में कहां पर कमाई के मौके आपके लिए बन रहे हैं। हमारे साथ अजय केडिया हैं, केडिया commodity के एम डी। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। शुरुआत गोल्ड से। गोल्ड का मार्केट बहुत ही रेंज में ट्रेड कर रहा है, क्या किया जाए सर गोल्ड में?
नमस्कार मृत्युंजय जी, आपको और सभी दर्शकों को नवरात्रि की शुभकामनाएं। देखिए, गोल्ड की अगर हम बात करें तो पिछले हफ्ते हमने फेड के जो आउटलुक देखे थे उसके बाद सोने में दबाव बना था, बट जियोपॉलिटिकल टेंशन या चाइना को लेके जो असमंजस बना हुआ है ये कहीं ना कहीं प्राइजेस को थोड़ा बहुत सपोर्ट देगा। बट इंटरनेशनल में अभी भी दबाव है जो नीचे में सोलह सौ तीस से सोलह सौ पचास के दायरे में रहेगा। डोमेस्टिक मार्केट में रुपए में जो गिरावट आ रही है ये कहीं ना कहीं प्राइजेस को एक सपोर्ट देता हुआ दिखाई देगा। तो बिल्कुल इंट्राडे के लिहाज से, क्योंकि मार्केट एक बड़े दायरे में रहेगा, फोर्टी नाइन चार सौ के करीब लेके चलिए, जो ऊपर में मुझे लगता है कि फोर्टी नाइन आठ सौ साढ़े आठ सौ तक का एक पुल बैक दिखा सकता है।
अच्छा, सिल्वर पर आपका व्यू क्या है अजय जी? क्योंकि आज चांदी में हमने शुरुआती कारोबार में गिरावट देखी थी और अभी भी चार सौ साढ़े चार सौ रुपए के आसपास की गिरावट एम सी एक्स पर चांदी में है। पचपन आठ सौ का स्तर मार्केट में है। क्या किया जाए इस भाव पर सिल्वर में?
पिछले पंद्रह दिनों में गोल्ड सिल्वर रेशियो में अच्छी खासी गिरावट आई हुई है और जब भी गिरावट आती है तो चांदी आउट परफॉर्म करती है। पिछले हफ्ते में चांदी में बड़ा जंप आया था तो थोड़ा पुल बैक जरूर बना है, बट आज के सेशन में मुझे लगता है कि पचपन पाँच सौ के करीब लिया जा सकता है। प्राइसेस में पुल बैक रहेगा जो छप्पन दो सौ से छप्पन पाँच सौ तक का एक छोटा पुल बैक देखने मिल सकता है।
ठीक है, अब अब आते हैं आ, ओके क्रूड पे। क्रूड पर आपका व्यू क्या है? कच्चे तेल में आज बहुत तेज गिरावट हमने देखी है, पचासी के नीचे आ गया ब्रेंट का भाव और आ, अभी भी आप देखिए मार्केट रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। क्या करना चाहिए कच्चे तेल में?
देखिए, ब्रेंट ने पिछले हफ्तों में हमने देखा तिरानवे डॉलर तक जरूर गया था, बट सस्टेन नहीं कर पा रहा है। नब्बे डॉलर के नीचे मुझे लगता है पचासी से चौरासी डॉलर तक का लेवल आराम से दिखा सकता है। डोमेस्टिक मार्केट में आज थोड़ी बहुत रिकवरी इसलिए दिख रही है क्योंकि रुपए में जो गिरावट है वो प्राइसेस को सपोर्ट दे रहा है। तो I think पैंसठ सौ तक का पुल बैक मिलेगा, उस पुल बैक पे हम बेचना चाहिए, जो नीचे में वापस तिरसठ, तिरसठ, पचास तक के लेवल देख सकते हैं। तो ओवरऑल कच्चे तेल में जो डिमांड कंसर्न है वो बढ़ते हुए दिखाई देगी, उछाल पे बेचना बेच के करना चाहिए काम।
ओके ठीक है, तो ये राय आपकी हो गई क्रूड के ऊपर। आज कॉपर का मार्केट भी दबाव में है, गिरावट आज पूरे मेटल पैक में भी है। कॉपर में इस वक्त इस भाव पर क्या ट्रेड बनता है?
देखिए, कॉपर में हमने डेफिनेटली एक काफी बड़ी गिरावट हमने देखी है, बट पास्ट में भी हमने देखा कि छह सौ पच्चीस, छह सौ तीस का जो जोन है वो काफी सपोर्टिव है। तो एज ऑफ now थोड़ा वेट कीजिए, अगर ये छह सौ तीस के ऊपर प्राइस सस्टेन करता है तो डेफिनेटली एक शॉर्ट कवरिंग इवनिंग सेशन में देखने मिल सकता है, जो छह सौ छत्तीस से छह सौ अड़तीस तक का लेवल दिखा सकता है।
ओके, अच्छा, कैस्टर में आपको लगता है कि आज के लिए सेल करके चलना, शॉर्ट करके चलना ठीक रहेगा? छप्पन रुपए नीचे है इस वक्त।
कैस्टर में अगर हम बात करें, दो फंडामेंटल न्यूज जो नेगेटिव दिखा रहा है। पहला है कि इस बार की सोइंग है वो काफी अच्छी प्रोग्रेस हो रही है, साथ में चाइना में जो कंसर्न्स है ये कहीं ना कहीं चाइना के जो एक्सपोर्ट्स हम करते हैं मील और ऑयल उस पर इंपैक्ट करेगा। टेक्निकली भी मार्केट सेवेंटी फाइव हंड्रेड के नीचे वीक ही लग रहा है। कैस्टर में भी बिकवाली कर सकते हैं जो सेवेंटी थ्री ट्वेंटी तक के टारगेट देखने मिल जाएंगे।
राइट, चलिए बहुत शुक्रिया अजय जी आपका जुड़ने के लिए और ये ट्रेडिंग कॉल्स बताने के लिए।